Best back covers and cases for this Infinix Note 11S Free Fire Edition. So guys, I know कि आप इस टॉपिक का काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे और आप अपने Infinix Note 11S के लिए कुछ यूनिक टाइप के बैक कवर्स आप सर्च कर रहे हैं जो एक तरीके से बजट सेगमेंट में हो और best quality and best material quality का हो, जो बजट सेगमेंट में आपको इजीली अवेलेबल मिल जाए। तो आपका डाउट यहाँ पर क्लियर हो गया बिकॉज यहाँ पर मेरे पास है कुछ यूजफुल एंड बजट सेगमेंट में अच्छे क्वालिटी वाले back covers specially for this Infinix Note 11S Free Fire edition. ये जो स्मार्टफोन है मेरे पास ये है एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट। और इसके पहले मैंने Infinix Note 11 के लिए भी बैक कवर्स के बारे में टॉपिक कवर किया है, तो अगर आप Infinix Note 11 के लिए बैक कवर सर्च कर रहे हैं तो आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं, मैंने टॉपिक कवर किया है। और ये है Infinix Note 11S का पार्ट वन। इसके रिलेटेड मैं पार्ट टू और कवर करूंगा जिसमें मैं और आपको यूजफुल टाइप के बैक कवर्स के बारे में बताऊंगा, specially for this Infinix Note 11S Free Fire edition. तो ये सारे बैक कवर्स को वन बाय वन ओपन करते हैं और चेक करते हैं कैसे है इनका लुक जब आप इसे अपने स्मार्टफोन पर अप्लाई करते हैं। तो सो नाउ जो फर्स्ट बैक कवर है for this Infinix Note 11S, ये है एक सिलिकॉन टाइप का बैक कवर। और इस बैक कवर को पिक करने का रीज़न ये है बिकॉज ये नॉर्मल एक तरीके से सिलिकॉन क्वालिटी है जिस तरीके से अदर सिलिकॉन के बैक कवर्स आते हैं, लेकिन इस टाइप का जो प्रिंटेड वाला सिलिकॉन है ये मुझे इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन में अब तक देखने नहीं मिला मिला बट हर एक का एक अलग अलग कलर था और ये एकदम कम्प्लीटली डिफरेंट टाइप का कलर है। तो आप इसे Infinix Note 11S के लिए यूज़ कर सकते हैं। मटेरियल क्वालिटी कहूँ तो जिस तरीके से नॉर्मल प्लेन केसेस होते हैं सेम टू सेम वैसा इसका क्वालिटी है और ख़ास करके ये आपको अंदर तीन सौ रुपये के अंदर ही आपको मिल जाएगा। तो इसे अगर अप्लाई करते हैं अपने Note 11S Free Fire edition पर, तो अप्लाई करने के बाद एग्जैक्टली जो स्मार्टफोन का लुक है वो आपको ऐसा देखने मिलेगा। तो लेफ्ट साइड में है पूरा यहाँ पे प्लेन, डाउन साइड में मिलेगा इस तरीके से सारे बटन्स एंड ऑप्शंस परफेक्ट तरीके से विजिबल है। एंड देन सेकेंड टाइम यहाँ पर राइट साइड में मिलेगा volume up and down button के लिए, बटन इजीली प्रेसेबल है। एंड देन इसके बाद यहाँ पर पावर बटन के लिए। ओवरऑल नॉट गुड। और इसमें बैक साइड में कैमरा का बम्पर प्रोटेक्शन भी है जिससे कैमरा सेफ रहेगा। वैसे बम्पर इफेक्ट इतना नहीं है बट फिर भी टेन परसेंट का बम्पर इफेक्ट है जो आपके कैमरा सेफ्टी के लिए यूजफुल होगा। Overall it's good. So वैसे गाइस मैंने इस Infinix Note 11S Free Fire edition को लेकर कई सारे टॉपिक्स कवर किए, जैसे कि battery drain test, charging test, comparison test, speed test Note 11 के साथ में, Note 10 के साथ में और अदर Realme Narzo 30 के साथ में। तो अगर आपको ये सारे टॉपिक चेकआउट करने हैं तो आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैंने कई सारे टॉपिक्स स्पेशली Note 11, Note 11S और Note 10 को लेकर मैंने बहुत सारे टॉपिक कवर किए, तो सारे टॉपिक्स आप लोगों के लिए यूजफुल हो गए। तो अभी यहाँ पर आते हैं second back cover for this Infinix Note 11S। ये जो बैक कवर है ये आपको लुक नहीं देता है, लेकिन प्रोटेक्शन के मामले में इस टाइप के बैक कवर बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। अगर आप अपने Infinix Note 11S को लॉन्ग टर्म ड्यूरेशन के हिसाब से यूज़ करना चाहते हो और आप चाहते हैं कि आपका जो स्मार्टफोन है लॉन्ग टर्म बेसिस में आपको अच्छा स्टेबिलिटी दे, तो ऐसे में इस टाइप के बैक कवर्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। खास करके इस टाइप के बैक कवर्स के सबसे मेन जो प्लस पॉइंट है वो है प्रोटेक्शन। लुक नहीं देता है लेकिन प्रोटेक्शन के मामले में flip cover हमेशा यूजफुल रहता है। इवन मैं मेरे आईफोन्स के लिए flip cover ज़्यादा यूज़ करता हूँ, जस्ट बिकॉज ऑफ वो प्रोटेक्शन के मामले में बेटर रहता है। यहाँ पर बाहर की तरफ ये flip cover आपके स्मार्टफोन को प्रोटेक्शन देगा और अंदर से भी एक ब्लैक कलर का कवर मिलता है जो आपके स्मार्टफोन को और अच्छे तरीके से प्रोटेक्शन देगा। इन केस अगर मोबाइल आपका घिर भी जाता है तो इससे स्मार्टफोन पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। The reason is that because यहाँ पर इस तरीके से स्मार्टफोन का शेप होगा, घिरा तो फर्स्ट प्रॉब्लम flip cover पे आएगा, उसके बाद सेकंड अंदर कवर पे आएगा, उसके बाद मोबाइल पे आएगा, जिससे मोबाइल के डैमेज होने के चांसेस 90% तक है ही नहीं। अब स्मार्टफोन को अप्लाई करने के बाद एग्जैक्टली जो इसका लुक है ये ऐसे दिखेगा। पूरी तरीके से कैमरा को प्रोटेक्शन मिला है और अंदर भी आपको एक प्लास्टिक का शेप मिलता है जो मोस्टली केसेस में अदर flip cover में मैंने देखा है, मोस्टली flip cover में इस टाइप का जो अंदर एक प्लास्टिक का जो ब्लैक क्वेश्चन है ये नहीं मिलता है, नहीं तो अदर सिर्फ ये एक ऊपर का कवर मिलता है, दैट्स इट. बट ये एक काफ़ी अच्छा लगा। और इस बैक कवर को जैसे आप ओपन करोगे तो अंदर की तरफ आपको जो स्मार्टफोन का लुक है एग्जैक्टली ऐसा दिखने मिलेगा। यहाँ पर आप अपने कैश, क्रेडिट कार्ड, कॉइन्स को आप इजीली आप इसके अंदर रख सकते हो। फ्री फायर कैसे चालू हो गया, ओके। देन उसके बाद यहाँ पर ये यहाँ पर आप अपने नोट्स को ओपन कर सकते हो, राइट। तो एक तरीके से ये लेडी टाइप का पर्स ही हो गया। और स्पेशली अगर आपके फैमिली में आपके कोई ओल्ड एज पर्सन है, बड़े एल्डर्स, तो उन्होंने अगर लिया तो उनके लिए ये इस टाइप के बैक कवर काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो गए। और ख़ास करके अगर आप Note 11S को 3 से 4 साल तक टिकाना चाहते हो तो ऐसे में इस टाइप के बैक कवर्स काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होंगे। लुक नहीं देंगे लेकिन प्रोटेक्शन के मामले में आपको हमेशा बेटर रहेगा। Overall it's completely good. तो सारे बटन्स एंड सारे ऑप्शंस परफेक्ट तरीके से विजिबल है यहाँ पर एंड यहाँ पर भी, राइट। और प्रेस भी आराम से हो रहा है, कोई यहाँ पे अनकंफर्टेबल फीलिंग नहीं है। Overall it's good and you can go for this. So अभी बारी है third back cover for this Infinix Note 11S Free Fire edition. अब ये जो बैक कवर है ये एक ब्लैक कलर में बैक कवर है। स्पेशली अगर आप कोई ब्लैक कलर का बैक कवर सर्च कर रहे हैं for this Infinix Note 11 only for black lovers के लिए, बिकॉज मुझे हर यूजर्स के थिंकिंग प्रोसेस के हिसाब से बैक कवर्स पिक करने होते हैं, तो इससे कई सारे और भी यूजर्स होते हैं जो खास करके इस टाइप के ब्लैक कलर के बैक कवर सर्च करते हैं। वैसे Note 11S के साथ में इस टाइप का बैक कवर आता है और ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल भी है। खाली इसमें एक प्रॉब्लम है कि इसके ऊपर ये नाम लिखा है, अगर ये नहीं होता तो ऑब्वियस सी बात है ये बैक ब्लैक कलर का जो कवर है प्रीमियम होता, लेकिन ये इस, इसकी वजह से थोड़ा सा इसका लुक जा रहा है, बट फिर भी नॉट बैड, गेमर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा। बट एक नॉट जनरली देखिए तो ये अट्रैक्टिव नहीं लगता है, राइट, अगर आप पब्लिक में लेके जाओ तो। ओवरऑल इस टाइप के लिए फिर आप इस टाइप के बैक कवर्स आप यूज़ कर सकते हो अपने Note 11S के लिए।
अब इसमें और भी मैं एक ब्लैक कलर का कवर है जो मैं आपको आगे बताऊंगा। इसमें ये थोड़ा डिज़ाइनेबल है, तो ब्लैक कलर में अगर आप एक टेन परसेंट डिज़ाइन वाला लुक चाहते हैं then that case you can go for this back cover. तो लेफ्ट राइट साइड में पूरा ऐसा है, पूरा बटन यहाँ पे परफेक्ट तरीके से विजिबल है। डाउन साइड में है ऐसा, सारे ऑप्शंस परफेक्ट दिख रहे हैं। एंड लेफ्ट साइड में पूरा प्लेन है। देन उसके बाद ये है राइट साइड में। और उसके बाद मोबाइल ऑन करके अगर देखें तो ओवरऑल ये इस तरीके के लुक में देखने मिलेगा। Not bad actually. So now ये है fourth back cover for this Infinix Note 11S। और ये जो बैक कवर है, बाकी बैक कवर्स जो भी मैं आप, मैं, मैंने अभी तक आपको बताए हैं या बताने वाला हूँ, वो सब के कंपेयर में ये बैक कवर थोड़ा सा डिफरेंट है। ये smoke effect plus ring holder वाला बैक कवर है। अब इस टाइप के बैक कवर्स दिखने में अट्रैक्टिव लगते हैं, साथ ही साथ इसे आप जब आप स्मार्टफोन पर अप्लाई करेंगे, स्मार्टफोन पर अप्लाई करेंगे तो ये और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये पहली बात तो कैमरा का बम्पर एक ह्यूज प्रोटेक्शन है, काफ़ी ज़्यादा बम्पर इफेक्ट है और ये अच्छा भी लगता है कैमरा सेफ्टी के लिए। साथ में यहाँ पर एक होल्डर मिलता है, रिंग होल्डर, जो 360 एंगल में रोटेट भी होता है लाइक दिस। और इसमें इस तरीके से आप फिंगर में डालकर आप कॉल पे बात कर सकते हैं, जिससे कि अगर कोई मोबाइल आपका छीन के भाग भी नहीं सकता है। सेकेंडली आप इसको एज अ होल्डर के बेसिस पे यूज़ कर सकते हैं, जस्ट लाइक दिस, मोबाइल को इस तरीके से रख के। नॉट बैड एक्चुअली। तो इसे अप्लाई करते हैं स्मार्टफोन पर। तो पहली बात, ये जो दिख रहा है ऊपर का जो शेप है ये पूरा रबड़ है, पॉलीकार्बोनेट। एंड उसके बाद ये जो शेप दिख रहा है ये पूरा प्लास्टिक है। प्लास्टिक का क्वालिटी प्रीमियम नहीं है, जस्ट गुड क्वालिटी है। और ये भी प्लास्टिक है, लेकिन इसके कंपेयर में ये प्लास्टिक थोड़ा ज़्यादा हार्ड है, जो कैमरा सेफ्टी के लिए इम्पॉर्टेंट है और ज़रूरी भी है। लेकिन जो ये वाला प्लास्टिक है ये ईजिली फ्लेक्सिबल होता है, तो इतना अच्छा क्वालिटी आप एक्सपेक्ट मत करना, बट फिर भी गुड है। प्राइस भी इतना ज़्यादा नहीं है, अंडर फाइव हंड्रेड रुपीज़ के रेंज में है, इसके भी अंदर है, तो अच्छा रहेगा, पैसा वसूल होगा आपका। और प्लेन केस के कंपेयर में इस टाइप के बैक कवर अच्छे भी लगते हैं। तो अप्लाई करने के बाद ये एग्जैक्टली इस तरीके का लुक आपके Infinix Note 11S को देगा। तो राइट साइड में सारे ऑप्शंस परफेक्ट हैं, बटन भी इजीली प्रेसेबल है। डाउन साइड में भी सारे ऑप्शन परफेक्ट विजिबल है, नॉट बैड। एंड यहाँ पर भी स्मूथ है। ओवरऑल स्मार्टफोन को जब आप ऑन करोगे तो इफेक्ट ऐसा लगेगा।
अच्छा है Back Cover, और ये Back Cover मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है एज़ कंपेयर टू अदर जो भी मैं आपको शो कर रहा हूँ या कुछ करने वाला हूँ। सो नाउ अब आ रही है fifth best cover back case for the Infinix Note 11S Free Fire edition. अब ये जो Back Cover है इसे पिक करने का रीज़न ये है because Note 11S के साथ में you guys are already know कि ब्लैक कलर का एक hard case आता है। तो कुछ ऐसे भी यूजर्स होते हैं जो इस टाइप के Back Cover से खुश नहीं होते हैं, जिसमें से एक मैं हूँ। तो ऑब्वियस सी बात है, मैं मोस्टली केसेस में ज़्यादा कैजुअल लुक पसंद नहीं करता, बस स्मार्टफोन को एक अच्छा लुक देना चाहता हूँ, अच्छा भी नहीं एक डिसेंट लुक के हिसाब से रखना चाहता हूँ, साथ में प्रोटेक्शन देना चाहता हूँ। तो मेरे जैसे यूजर्स के लिए इस टाइप के Back Covers काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है, जो एकदम प्लेन भी होते हैं और ज़्यादा कैजुअल भी फील नहीं होता है, डिसेंट लगता है और साथ ही साथ स्मार्टफोन प्रोटेक्शन रहता है, ये सबसे मेन बात है। अब इसमें इस Back Cover को पिक करने का एक और रीज़न है बिकॉज इसमें बम्पर कैमरा प्रोटेक्शन है, राइट, ह्यूज टाइप का एक बम्पर कैमरा प्रोटेक्शन है और साथ ही साथ यहाँ पर ये 1 2 3 4 ये पूरा एक हार्ड प्लास्टिक है जो आपके स्मार्टफोन को गिरने के टाइम पे बहुत अच्छे तरीके से सेफ रखेगा और ये बहुत सारा चीज़ मैटर करता है स्मार्टफोन के केसेस में। तो ऑब्वियस बात है, तो अगर आप एक इस टाइप के Back Cover जो Note 11S के साथ में आते हैं, इससे अगर आप खुश नहीं हैं तो आप इस टाइप के Back Covers के लिए जा सकते हैं। अगर आप Back Cover के ऊपर अननेसेसरी पैसा स्पेंड नहीं करना चाहते हैं और आपके लिए लुक मैटर नहीं करता, जस्ट प्रोटेक्शन मैटर करता है और डिसेंट लुक मैटर करता है, then in that case you can go for this plain case. और यूजर्स काफ़ी ज़्यादा इसे सर्च भी करते हैं, including me as well. So not bad actually. और यहाँ पर भी कैमरा का बम्पर प्रोटेक्शन है, कैमरा अच्छे तरीके से सेफ रहेगा और अगर मोबाइल गिरता भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बिकॉज ये प्लास्टिक इसे सेफ रखेगा और ये भी बहुत अच्छे जब मैटर करता है। ओवरऑल इट्स गुड और सारे बटन्स, सारे ऑप्शंस परफेक्ट तरीके से विजिबल है then right here, not bad. So now the next back cover for this Infinix Note 11S. अब ये जो Back Cover है, जो मैंने इसके पहले जो Back Cover दिखाया था ब्लैक लेवर्स वाले, ये सेकेंड है उसका ब्लैक लेवर्स का। अब इस Back Cover के पीछे रीज़न ये है बिकॉज ये एकदम स्मूथ और एकदम प्लेन कलर का Black Cover है। कई सारे ऐसा और भी यूजर्स होते हैं जो ब्लैक कलर में एकदम स्मूथ Back Cover चाहते हैं जिसके ऊपर कोई प्रिंटेड मटेरियल नहीं होना चाहिए, तो ऐसे में ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा। इसमें भी कैमरा का बम्पर प्रोटेक्शन है और मटेरियल क्वालिटी जिस तरीके से सिलिकॉन वाले कवर्स आते हैं सेम टू सेम वैसा इसका क्वालिटी है, तो इतना प्रीमियम नहीं है बट फिर भी ओके है प्राइस रेंज के हिसाब से। और इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन्स के लिए कोई ज़्यादा महंगे महंगे एक्सपेंसिव Back Covers नहीं आते हैं, अबाउट थाउजेंड रुपीज़, सब थाउजेंड रुपीज़ के अंदर ही आते हैं। मैंने तो आज तक कभी ऐसा नोटिस नहीं किया, बट यार सात सौ सात सौ रुपये में अच्छे अच्छे Back Covers आते हैं गोल्डन सैंड्स के, बट ये उससे कम है, तो आप इसे अफोर्ड भी कर पाओगे और आपका स्मार्टफोन भी सेफ रहेगा। सो अप्लाई करने के बाद एग्जैक्टली जो इसका लुक है, look like that, not bad that much, right.
Overall it's good. और यहाँ पर भी सारे बटन्स ऑप्शंस परफेक्ट विजिबल है, प्रेसेबल है, गुड। वैसे इस टाइप के बैक कवर्स में और इस टाइप के बैक कवर में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। वैसे क्वालिटी दोनों इस बैक कवर्स के सेम होते हैं, खाली ये होता है कि ये पूरा कम्प्लीटली प्लेन है और ये, ये इजीली येलो में कन्वर्ट हो जाता है कुछ सिक्स मंथ सेवन मंथ के बाद। और इस टाइप के ब्लैक वाले जो कवर्स होते हैं इन्हें कोई प्रॉब्लम पड़ता नहीं है, येलो की तो बात ही नहीं होती है। तो स्पेशली ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा आप लोगों के लिए। सो नाउ ये है seventh back cover for this Infinix Note 11S और ये है एक हार्ड केस वाला बैक कवर। अ, ये जो बैक कवर है बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के हाथों में अच्छा लगता है। और इसमें यहाँ पर इसका पूरा का पूरा ये जो बॉडी शेप है ये ट्रांसपेरेंट है, खाली ये जो लुक इसको दिख रहा है ये इसे अट्रैक्टिव बनाता है। तो इसमें आप इसको कैजुअल नहीं कह सकते, इसको डिसेंट कह सकते हैं, बट फिर भी just because of this look it look attractive. और साथ में यहाँ पर ये जो शेप दिख रहा है ये पूरी तरीके से स्मार्टफोन को प्रोटेक्शन देता है और ये भी चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करता है स्मार्टफोन के केसेस में। क्वालिटी इतना प्रीमियम नहीं है, जस्ट गुड क्वालिटी है प्राइस रेंज के हिसाब से। बैक साइड में जो दिख रहा है ये एकदम ये काफ़ी ज़्यादा शाइन मारता है। इसके ऊपर एक कवर चढ़ाया हुआ है जिसकी वजह से इतना शाइनी मार रहा है। तो यहाँ पे लिखा भी है, तो इस फिल्म को यहाँ पे निकालना है, उसके बाद इसका बैक का जो ट्रांसपेरेंट का जो शाइनी लुक है वो दिखेगा। तो फिलहाल इसे मैं निकालूंगा नहीं बिकॉज ये सेफ्टी पर्पज़ के लिए ठीक रहता है, बट फिर भी आपके केसेस में अगर आप शाइनी इफेक्ट चाहते हैं अपने स्मार्टफोन के लिए then that case you can remove this thing. ये जो दिख रहा है ये ऊपर का जो दिख रहा है ये पूरा रबड़ है, ये भी रबड़ है। ये जो है ये प्लास्टिक है, हार्ड टाइप का प्ला-, प्लास्टिक, यहाँ पर भी प्लास्टिक, ये भी परफेक्ट। और ये जो शेप दिख रहा है ये भी, अ, ये रबड़ है, ओके, सो ये रबड़ है, नॉट बैड। तो अप्लाई करने के बाद एग्जैक्टली इसका लुक ऐसा देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है एंड नॉट बैड। तो यहाँ पर भी ये जो बटन है ईजिली तरीके से प्रेस हो रहे हैं, ये भी बटन परफेक्ट ईजी तरीके से प्रेस हो रहा है। यहाँ पर भी सारे ऑप्शंस, सारे बटन ईजिली विजिबल है एंड ये भी चीज़। ओवरऑल ये जो है ये बॉयज़ और गर्ल्स दोनों इजीली यूज़ कर सकते हैं। कैमरा का बम्पर प्रोटेक्शन मिलता है, तो इन केस अगर मोबाइल गिरता भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इस शेप में भी अगर मोबाइल गिरता भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज गिरने के टाइम पे जो प्रेशर आएगा वो मिडल में आएगा, सॉरी <laughs> मिडल में नहीं आएगा। तो जब भी गिरेगा तो यहाँ पर ये जो एज दिख रहा है इस एज पर पूरा प्रेशर आएगा, मिडल में नहीं आएगा, जिसकी वजह से स्मार्टफोन गिर भी गया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके रिलेटेड एक ड्रॉप टेस्ट टॉपिक कवर करूँ तो एक बार आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं कवर्स को लेकर ड्रॉप टेस्ट का टॉपिक कवर करूंगा तो उसके बेसिस पे मैं आपको एग्जैक्टली रिजल्ट भी दे पाऊंगा। But overall it's good, you can go for this.
तो जब स्मार्टफोन को ऑन करेंगे तो एग्जैक्टली जो इसका लुक है ये ऐसे लुक में देखने मिलेगा। और जब आप इस टाइप के बैक कवर स्मार्टफोन पर अप्लाई करेंगे तो जो स्मार्टफोन का लुक, जो वेट है वो आपको थोड़ा ज़्यादा लगेगा और थोड़ा हैवी जैसा लगेगा, थोड़ा वाइडर लगेगा, बट फिर भी नॉट बैड एक्चुअली। सो अभी बारी है final back cover for this Infinix Note 11S और ये है फाइनल 8 बैक कवर। ये जो बैक कवर है ये कम्प्लीटली एक सिलिकॉन बैक कवर है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा डिफ्रेंशिएट लुक में है। मुझे इस टाइप के बैक कवर्स बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं बिकॉज ये काफ़ी ज़्यादा अलग लुक में दिखता है। ये भले आपको ये जो दिख रहा है ये पूरा डिज़ाइन, ये पूरा प्लेन नहीं है। जब आप इस पर रफ करोगे तो ये जो ब्लैक कलर का जो शेड दिख रहा है ये आपके हाथों में, अ, लाइनिंग का एक इफेक्ट दिखेगा। ये पूरी तरीके से प्लेन नहीं है, ब्लैक का शेड है जो जिसका एज बाहर की तरफ निकला है, तो अच्छा लगता है ये भी। और स्पेशली गर्ल्स के हाथों में और बॉयज़ के हाथों में, दोनों के हाथों में ये बैक कवर अच्छा लगेगा, बट ज़्यादा 70% गर्ल्स के हाथों में अच्छा लगेगा। बट ज़्यादातर को ये, ये स्मार्टफोन को गर्ल्स ज़्यादा पसंद नहीं करेगी just because of use display, but फिर भी नॉट बैड। तो अप्लाई करने के बाद एग्जैक्टली जो इसका लुक है, कैमरा का भी यहाँ पे बम्पर प्रोटेक्शन मिल रहा है। आजकल के जितने भी सारे बैक कवर्स अगर आप लेते हो, परचेस करते हो, मेक श्योर वो कैमरा प्रोटेक्शन होने चाहिए, यानी कि इस तरीके से कवर्ड होने चाहिए, तो ज़्यादा बेटर होता है। मोबाइल जब भी आप लेते हो, मोबाइल के साथ में जो केसेस आते हैं वो इस टाइप के केसेस नहीं आते, यानी कि प्लेन केसेस तो आते हैं, बट जो इस तरीके का जो इफेक्ट है, बम्पर इफेक्ट, ये नहीं देखने मिलता। तो इसके लिए आपको अलग टाइप के बैक कवर से परचेस करने होते हैं। तो volume up and down button के लिए सारे ऑप्शन बटन ईजिली तरीके से विजिबल है, यहाँ पर भी एंड ये भी। Perfect, not bad, back side is good. और इसके बाद जब आप इसे ओपन करोगे स्मार्टफोन को तो जो लुक है it will look like that. So guys, ये है कुछ best back covers and cases for this Infinix Note 11S। तो ये तो इसका पार्ट 1 था, मैं एक और पार्ट 2 कवर करूंगा जिसमें मैं और डिफरेंट टाइप्स के बैक कवर्स के बारे में बताऊंगा, specially for this Infinix Note 11S। तो अगर आपको टॉपिक पसंद आया, वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के डाउन साइड में है। So I hope like this information. Thanks for watching, have a good day.